Welcome to Tez Education. Madhya Pradesh jail Prahari परीक्षा हेतु मुख्य रूप से स्पेशल तौर पर साइंस विषय के हम महत्वपूर्ण प्रश्न इस वीडियो में लेकर आए हैं और पूरा वीडियो आप लोगों के लिए हम ऐसे प्रश्नों से समाहित कर रहे हैं जो कि व्यापम के द्वारा बार बार पूछे जाते हैं। एक तरीके से व्यवहारिक प्रश्न भी आप इनको कह सकते हैं। सबसे पहला प्रश्न देखिए, आपकी लाइव क्लास रहती है लेकिन लाइव नहीं हो पा रहा है नेटवर्क की वजह से, तो आपको रिकॉर्डेड उपलब्ध कराई जा रही है। सबसे पहला प्रश्न है कि न्यूटन की गति का पहला नियम जाना जाता है किस नाम से? गुरुत्वाकर्षण या जड़त्व के नियम के नाम से, या फिर संवेग के संरक्षण के नियम के नाम से, या फिर ऊर्ध्वाधर गति के नाम से। तो हमेशा याद रखिएगा, न्यूटन के गति का जो प्रथम नियम है उसे जड़त्व का नियम कहा जाता है, अर्थात लॉ ऑफ इनर्शिया कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत क्या होता है? अपकेंद्रण, अपोहन, उत्क्रम परासरण या फिर विसरण। तो हमेशा याद रखिएगा, वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत होता है अपकेंद्रण। ओके, विकल्प ए इसका सही जवाब है। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी राशि सदिश नहीं है? जो सदिश राशि नहीं है वह आपको बतानी है। पहला विकल्प विस्थापन, वेग, बल या फिर आयतन। तो यहाँ पर आयतन सदिश नहीं है, इसके अलावा विस्थापन, वेग और बल ये तीनों की तीनों राशियां सदिश हैं। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक सदिश राशि है? तो इन दिए गए विकल्पों में सदिश राशि है संवेग। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी सदिश राशि है? अभी हमने देखा कि संवेग एक सदिश राशि है और विस्थापन भी एक सदिश राशि है, और हमने जाना कि बल, वेग ये भी कैसी सदिश राशियां हैं। प्रश्न है कि बल गुणनफल होता है किस किस का? बल किस किस का गुणनफल होता है? तब आप हमेशा याद रखें कि बल द्रव्यमान और वेग का गुणनफल होता है, या फिर द्रव्यमान और त्वरण का गुणनफल होता है, या भार और वेग का गुणनफल होता है, या भार और त्वरण का गुणनफल होता है। तो भाई बल गुणनफल होता है किसका? द्रव्यमान और त्वरण का। ओके, विकल्प बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि ऊर्जा संरक्षण का आशय किससे होता है? तो आप हमेशा याद रखिएगा, मैं सीधे सीधे आपको ऊर्जा संरक्षण के बारे में बता देता हूँ। ऊर्जा संरक्षण का अर्थ ही होता है ऊर्जा का न तो सृजन हो और न ही विनाश हो। ओके, वही क्या है, ऊर्जा संरक्षण कहलाएगा। अगला प्रश्न है कि हवाओं की ऊर्जा कैसी होती है? क्या हवाओं की ऊर्जा केवल स्थितिज ऊर्जा होती है या केवल गतिज ऊर्जा होती है या फिर वैद्युत ऊर्जा होती है या फिर स्थितिज और गतिज दोनों ही ऊर्जा होती है? तो हमेशा याद रखिएगा, जो हवाओं की ऊर्जा होती है वह केवल और केवल गतिज ऊर्जा होती है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि वायु शक्ति या फिर कहें विंड पावर में ऊर्जा का कौन सा रूप विद्युत ऊर्जा परिवर्तित होता है? हमेशा याद रखिएगा गतिज ऊर्जा। ओके, विकल्प ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, एक ट्रेन जैसे ही चलना शुरू करती है उसमें बैठे हुए यात्री पीछ अपना सिर क्या है भाई पीछे की ओर झुक जाता है। जो यात्री बैठा होता है उसका सिर पीछे की ओर झुक जाता है यात्री का, तो इसका कारण क्या होता है? जैसे ही ट्रेन अचानक चलना प्रारंभ करती है तो उसमें बैठे हुए व्यक्ति का सिर पीछे की ओर इसलिए झुक जाता है क्योंकि वहाँ पर स्थिरता का जड़त्व होता है। क्योंकि विकल्प ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन क्यों होता है? क्या कारण होता है कि आप सड़क की अपेक्षा अगर बर्फ पर चलेंगे तो आपको कठिनाई महसूस होगी? मैं सीधे सीधे आपको उत्तर बताता हूँ। आप सड़क की अपेक्षा अगर बर्फ पर चलेंगे, पैदल चलेंगे तो वह कठिन होगा, क्योंकि बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है और जितनी चिकनी सतह होगी, जिस सतह में जितना घर्षण कम होगा वहाँ आपको चलने में कठिनाई प्रतीत होगी या महसूस होगी। अगला प्रश्न है, गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत किसने दिया था? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, तो आप हमेशा याद रखिएगा कि गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत दिया था भाई आइजैक न्यूटन ने। ओके, विकल्प सी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया? तो गुरुत्वाकर्षण का नियम आइजैक न्यूटन ने दिया और गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया भाई? न्यूटन ने। प्रश्न पूछने का केवल तरीका बदल गया है। अगला प्रश्न है कि अंतरिक्ष यात्री निर्वात में सीधे खड़े नहीं रह सकते हैं, इसका मुख्य कारण क्या है? अंतरिक्ष यात्री जो रहते हैं वे निर्वात में सीधे खड़े नहीं रह पाते हैं, इसका कारण है क्योंकि वहाँ पर क्या है, गुरुत्व नहीं होता है। बिना गुरुत्व के, बिना गुरुत्वाकर्षण बल के वह सीधे खड़े नहीं रह पाते हैं।
प्रश्न है कि हवा में लोहे और लकड़ी की समान भार की दो गेंदें हैं और दोनों गेंदों को समान ऊंचाई से जब गिराया जाएगा तो क्या होगा? देखिए, लोहे की गेंद है, लकड़ी की गेंद है, दोनों में वजन बराबर है। क्या पृथ्वी पर दोनों एक समय पर गिरेंगी, लोहे और लकड़ी की गेंद, या फिर एक पहले गिरेगी एक बाद में गिरेगी, या फिर लकड़ी की गेंद बाद में गिरेगी, या फिर कुछ अंतराल में गिरेंगी? तो हमेशा याद रखें, लोहे की और लकड़ी की इन दोनों गेंदों को अगर एक साथ एक समान ऊंचाई से छोड़ा जाता है तो इनमें से लकड़ी की गेंद बाद में गिरेगी, क्योंकि विकल्प सी इसका सही जवाब है। अब देखिए ऐसा क्यों? क्योंकि हवा की अनुपस्थिति में लोहे और लकड़ी के समान भार को समान ऊंचाई से गिराने पर वे एक साथ पृथ्वी पर पहुंचेंगे। ऐसा कब होगा? एक साथ कब पहुंचेंगे? जब हवा की अनुपस्थिति हो। लेकिन जब हवा की उपस्थिति में दोनों को एक साथ छोड़ा जाएगा तो लोहे की गेंद पहले पहुंचेगी और लकड़ी की गेंद बाद में गिरेगी। Is that clear? आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है कि भारहीनता होती है। भाई भारहीनता गुरुत्वाकर्षण की शून्य स्थिति को कहते हैं। ओके, विकल्प ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ेगा? अगर कोई व्यक्ति लिफ्ट में बैठा हुआ है तो उसे अपना भार अधिक मालूम तब पड़ेगा कब? इसका सही जवाब है भाई, उसे अपना भार अधिक मालूम पड़ेगा जब लिफ्ट त्वरित गति में ऊपर जा रही होगी। ओके, विकल्प ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि वर्षा की बूंद की गोलाकार आकृति का क्या कारण होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो हमेशा याद रखिएगा, वर्षा की बूंद की गोलाकार आकृति का प्रमुख कारण रहता है पृष्ठ तनाव। पृष्ठ तनाव के कारण वर्षा की बूंद की आकृति गोल होती है। ओके, कभी प्रश्न पूछ ले पानी की बूंद गोल क्यों होती है? क्योंकि भाई पृष्ठ तनाव के कारण होती है। पृष्ठ तनाव यहाँ पर काम करता है। प्रश्न है नैनो द्रव्यों का सर्वाधिक महत्वपूर्ण गुण होता है क्या? बल, दाब, घर्षण या तापमान? तो हमेशा याद रखें नैनो द्रव्यों का सर्वाधिक महत्वपूर्ण गुण जो होता है वह होता है घर्षण। ओके, विकल्प बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि तेल जल के तल पर फैल जाता है, ऐसा क्यों होता है? अगर आप पानी के एक पानी से भरी हुई बाल्टी में अगर पानी में आप तेल डाल दें तो तेल जो है, तेल की बूंदें पानी के ऊपर तैरेंगी, ऐसा क्यों होता है? तो इसका प्रमुख कारण होता है तेल का जो तल तनाव है वह पानी से कम होता है। ओके, इसीलिए। अगला प्रश्न है मिट्टी का तेल पानी के ऊपर क्यों तैरता है? तो भाई मिट्टी का जो तेल होता है वो पानी के ऊपर इसलिए तैरता है क्योंकि उसका घनत्व तो पानी के घनत्व से कम होता है। ओके, विकल्प बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब कैसा होता है? तो साबुन के बुलबुले का जो अंदर का दाब होता है वह बाहर के दाब की अपेक्षा क्या है, अधिक होता है। ओके, वायुमंडलीय दाब से अधिक दाब होता है साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब। ओके, विकल्प ए इसका सही जवाब है। और जैसे अंदर का जब दाब इतना ज़्यादा हो जाता है कि जो बुलबुला रहता है, जो सरफेस होता है, वो उसे उस उसके प्रेशर को नहीं झेल पाता, तभी वह क्या है, बुलबुला टूट जाता है। प्रश्न है, साबुन के बुलबुले को आवेशित किया जाता है तो क्या होता है? तो हमें इसे याद रखें, जब साबुन के बुलबुले को आवेशित किया जाता है तब यह और फैलेगा और उसकी क्या है, त्रिज्या बढ़ जाएगी। ओके, विकल्प ए इसका सही जवाब है। वह बुलबुला क्या है, और बढ़ेगा और उसकी त्रिज्या क्या है, बढ़ जाती है। अगला प्रश्न है, बत्ती वाले स्टोव में केरोसिन की बत्ती में ऊपर चढ़ने का क्या कारण है? बत्ती वाला जो स्टोव होता है उसमें उस बत्ती में केरोसिन ऊपर की ओर क्यों चढ़ती है, इसके लिए क्या प्रमुख कारण रहता है, क्या उत्तरदायी रहता है इसके लिए? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो भाई पृष्ठ तनाव इसके लिए उत्तरदायी रहता है। ओके, विकल्प सी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि हवाई जहाज से यात्रा करते समय पेन से स्याही निकलने लगती है, ऐसा क्यों होता है? बहुत ही प्यारा प्रश्न है भाई। हवाई जहाज से यात्रा करते समय पेन से स्याही निकलने लगती है, बिल्कुल सही बात है। इसका कारण है क्योंकि वायु दाब में कमी होती है। वायु दाब की कमी के कारण हवाई जहाज से यात्रा करते समय पेन से स्याही निकलने लगती है। ओके, विकल्प ए इसका सही जवाब है। तो आप बने रहें Tez Education के साथ ऐसे ही शानदार महत्वपूर्ण प्रश्न प्राप्त करने के लिए।